गुडी यूणिंग फ्रेंड्स तो स्वागत है आप सभी का मेरे यूटीब चैनल एस फार्मा ट्यूटर में तो मैं ले करके आयों आपके लिए वीडियो का थर्ड पार्ट जिसमें हम कवर करेंगे पैप्टिक अलसर एंड गैस्ट्रो इसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज जो आपके कॉंसेट्स clear रहेंगे तो आज का वीडियो बड़ा ही इंट्रस्टिंग सा रहने वाला है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पैप्टिक अलसर पैप्टिक अलसर क्या है और ये किस वज़य से हो जाता है तो इसे समझते हैं थोड़ी देर के लिए पैप्ट जाना उसे हम क्या कहेंगे अलसर कहेंगे जैसे के मुझ में छाले पड़ जाते हैं कितने ज़्यादा पेइनफूल होते हैं तो सोचिए अगर वही छाला पेट में या फिर हमारे स्मॉल इंटस्टाइन के अपर पॉर्शन में डेवलप हो रहा है तो उसे क्या कहेंगे पैप् पार्ड जिसे dutenum का आजाता है उसमें कोई ulcer develop होने लग रहा है तो उसे हम dutenal ulcer कहेंगे, अब ये किन-किन वज spotted हो जाता है तो दो तरीकी के factors इसे cause करते हैं जिनकी वज़से हो जाता है, aggressive factors और defensive factors aggressive factors अगर जदा हो गए तो ये कही न कही अलसर cause करेंगे अलसर की भीमारी हो जाएगी पेशेंट को डिफेंसिफ वेक्टर क्या है कि अलसर को protect करते हैं अलसर को होने से रोकते हैं तो अब आप क्या सोच रहोंगे कि अजब आप ग clap की वेज़े से कैसे अब वो तो अलसर को करने से chances हैं तो देख लेते हैं aggressive factors में क्या क्या है अगर acid की secretion जादा हो रही है पेपसिन enzyme की secretion जादा हो रही है तो उस वज़े से क्या है ulcer develop हो सकता है ns aids non-steroidal anti-inflammatory drugs जो की painkillers अगर होती है उनका use अगर कोई patient जादा कर रहा है तो उस condition में भी क्या है कि ulcer generate हो सकते है ulcer develop हो सकते है एच pylori bacteria अगर stomach में आ जाता है intestine में आ जाता है तो वह भी कई न कई ulcer cause कर जाता है defensive factor mucus mucus का का काम क्या होता है stomach में hcl की जो production है उससे stomach की lining को protect करके रखती है तो अगर mucus कई न कई कमचोड पढ़ रहा है mucus की … reception कम होरह है mucus कम हो रहा है तो उस particular part में ulcer होने की chances होते है mucosal blood flow कम हो रहा है तो उस case में भी ulcer हो सकता है sco3 biccarbonate अगर कम होने लग रहा है ुसकी secretion कम हो रहा है abundance तो उस case में भी ulcer हो सकते है प्रोजग्लेंडिन ये जनरली गेस्टिक म्यूकोसा से प्रोड्यूस होते हैं और इनका काम क्या होता है एसिड को इनिविट करना और म्यूकस को प्रोमोट करना तो अगर एसिड की सीक्रिशन को इनिविट करने वाला ही कुछ है नहीं वो कमजोर पढ़ने लग रहा है तो कही ना कई अलसर होने के चांसे है तो अगर अलसर हो गया किसी पेशेंट को तो हम उसे ट्रीट करने के लिए कौन कौन सी मेडिशन्स प्रोड करते हैं तो बेसिकली चार क्लास की मेडिशन्स प्रोड की जाती है gastric acid secretion inhibitor जो gastric acid को ही secretion होने दे उसकी secretion को कम कर दे तो उसमें क्या है H2 histamines जिने H2 blockers भी कहा जाता है anticholinergics proton pump inhibitors pros glandin इनका use होता है दूसरी class है gastric acid neutralizer अगर acid बन गया है तो उसे neutralize करने के लिए antacids वगरह दिये जाते हैं तो systemic non systemic हो सकते हैं वो ulcer protective अगर ulcer कोई sore generate हो गया है तो उसके लिए कुछ protective होते हैं उनके उपर layer बना देते हैं उन्हें ulcer protective कहते हैं तो हम इने आगे detail में पढ़ेंगे तो वो class है हमारी पास एक anti-H pylori drug यह अलगी class है अगर bacteria की वज़े से इस H pylori bacteria की वज़े से ulcer generate हो रहा है तो उसके लिए यह medicines provide की जाती हैं तो एक एक करके ही नहीं समझ लेते हैं anti-histamine struck अब यह काम कैसे करती हैं यह H2 receptor को जा करके block करती है उसे inhibit करती है तो जिसकी वज़े से gastric acid का secretion कम हो जाता है 60-70% तक कम कर देती है यह दवाईयां यह acid secretion को जिसकी वज़े से क्या है कि secretion कम होगी तो ulcer में राहत मिलेगी ulcer ठीक हो जाएगा जल्दी यह all phases of acid secretion को suppress करती हैं और stomach का pH जो है 4-5 maintain करके रखती हैं तो इनका therapeutic use क्या क्या है किनकिन कामों में use हो सकते हैं यह H2 blockers हमारे anti-histamines blockers तो पैप्टिकल सेर दोनों केस में gastric और diodinal ulcer दोनों के केस में इनके यूज किया जा सकता है gastro-esophagal reflux disease के केस में यूज किया जा सकता है stress ulcer हो रहे हैं या gastritis हो रहे हैं उस केस में भी इनके यूज किया जा सकता है secondly हमारे आते है proton pump inhibitors यह भी gastric acid की secretion को ही रोकते हैं यह जा करके HK ATPase को block कर देते हैं उसे inhibit कर देते हैं जिसकी वज़े से acid secretion रोक जाता है और ulcer को heal होने में time मिलता है heal होने के लिए उसे time मिलता है यह generally gastro-esophagal reflux disease में भी use हो सकता है तो इनका जो therapeutic use है peptic ulcer, H. pylori की वज़े से कोई ulcer हो रहा है NSAID की वज़े से कोई ulcer हुआ है या GERD, gastro-esophagal reflux disease है stress ulcer हो रहा है तो उन cases में हम इने use कर सकते हैं proton pump inhibitors में कौन-कौन से drugs आते हैं omeprazole, isomeprazole, pentaprazole, rabiprazole rabiprazole तो आजकल बहुत ज़्यादा commonly use हो रही है तो ये सारी drugs जो है proton pump inhibitors में आती है इनका adverse effect क्या होता है कि इनकी वज़े से हाथ-पैरों में दर्द रहता है rashes हो सकते हैं headache हो सकता है atrophic gastritis भी हो सकती है तो ये सब इसके कुछ adverse effect थे pros glandins pros glandins अभी हमने पढ़े थे कि क्या होता है ये intestinal mucosa में secret होता है वहाँ पर release होता है और इनका काम क्या होता है acid को inhibit करना protect करना protective function होता है इनका तो इनका cytoprotective action है mucos को increase कर देते हैं bicarbonate की secretion को increase कर देते हैं mucosal blood flow को increase कर देते हैं जिसकी वज़े से कहीं न कहीं ulcer को treat करने के लिए इने use किया जा सकता है therapeutic use किया है ये सिर्फ NSAID induced ulcer के लिए provide किये जाते हैं तो pros glandins में क्या है mesoprostol नाम की एक drug है जो commonly used होती है इसका adverse effect क्या है diarrhea cause कर सकती है abdominal cramps हो सकती है पेट में मरोडे उठ सकती है अगर female को दिया जा रहा हो तो uterine contraction और bleeding भी यहां तक ही हो सकती है uterine contraction बहुत जादा बढ़ जाती है तो ये इसके कुछ adverse effects थे anticholinergics ये selective M1 receptor blocker सी इसमें दिया जाते है anticholinergics में तो ये M1 receptor क्या होते है M2 receptor क्या होते है इन्हें हम detail में पढ़ेंगे cholinergic की जब वीडियो बनेगी उसमें तो अभी के लिए सिर्फ हम इतना समझते है कि M1 receptor को जाकर के block कर देते है और जिसकी वज़ासे acid की secretion रुख जाती है और peptic ulcer को heal करते हैं तो इसमें medicines कौन कौन से प्रोवाइड की जाती है Piperanzepine Talenzapine Propatheline वगएरे ये कुछ drugs है जो prescribe की जाती है हमेशा prescriber के थू Antacids Antacids तो नाम से ही समझ में आ रहे है कि ये क्या करते है कि gastric acid को neutralize करते है pH को maintain करके रखते है अगर pH बहुत जादा बढ़ गया है तो pH को अगर बहुत जादा घट गया है तो उसे raise करते हैं तो ये basic substance होते है जिनका काम क्या होते है neutralize करना गया असिड को ये दो टाइप के हो सकते है systemic या non-systemic systemic में sodium bicarbonate sodium citrate के salts होते है non-systemic में magnesium hydroxide magnesium trisilicate होते क्या है इनका mechanism of action क्या होता है अगर stomach का pH 4 से कम हो गया तो यानि कि ज़्यादा acidic environment हो गया अगर pH 4 से कम हो गया तो ज़्यादा acidic environment हो गया उस case में क्या होता है कि ये जो drugs होती है अपनी आप polymerization कर देती है और sticky gel produce कर देती है जो की ulcer के ऊपर जा करके चिपक जाता है वहाँ पे जा करके form हो जाता है वहाँ पे जा करके लग जाता है और protect करता है ulcer को acid से तो ये कुछ ulcer protectives दिये जाते हैं जो dudenal और gastric ulcer दोनों की case में दिये जा सकते हैं इनका adverse effect क्या होता है कि जो ये gel produce होता है वो constipation cause कर सकता है dry mouth हो सकता है और hypophosphatemia हो सकता है तो ulcer protectives कौन-कौन सी जो drugs होती है जो prescribe की जाती है generally sucral fate, collidal, bismuth, substrate वगरे जो drugs है इन्हें provide किया जाता है अब आती है anti-H pylori drugs तो H pylori होता कहा है सबसे पहले helicobacter pylori इसकी full form है ये gram negative bacilli bacteria है जो कि mucus के नीचे जाकर के चिपक जाता है और H plus iron की concentration को बढ़ा देता है अब H plus iron की concentration बढ़ने लग रही है तो basically होगा क्या कि acid, acidic environment create होगा acid जादा से create होगा तो उस case में क्या है कि ये जो bacteria है जो वो peptic ulcer cause कर सकता है और 90% लोगों में देखा गया है कि अगर किसी को peptic ulcer हो रहे है तो उसका cause ये H pylori helicobacter pylori bacteria ही होता है तो इस case में हम कौन-कौन सी drugs को prescribe करते हैं तो clarithromycin, metronidazole और amoxicillin इन सारी drugs को generally prescribe किया जाता है कुछ important drugs हैं जो लिखी हुई है बाकी जो table दिखाई थी उसके अंदर proper सारी की सारी drugs है तो अब अगला आता है हमारा जो last है वो GERD gastroesophagal reflux disease ये क्या है एक digestive disease है जिसमें क्या है कि stomach का जो acid या फिर जो bile है वो उपर उठ करके food pipe को irritate करता है food lining को irritate करता है जिसकी वज़े से heart burn वगेरा हो सकता है छाती में जलन कई सारे लोग बताते हैं कि छाती में जलन हो रही है तो वो समझ नहीं पाते हैं कि heart attack है या फिर heart burn है वो GERD की वज़े से होने लग रहा है तो ये एक बहुत common disease है जो लोगों के अंदर पाई जाती है इसके sign और symptoms क्या है heart burn हो सकता है regurgitation हो सकती है क्या कि जो भी खाया हुआ है वो mouth तक आ जाएगा expel out हो करके vomiting नहीं होगी regurgitation अलगी होता है mouth तक आ जाएगा वो food particle तो उसे regurgitation कहा जाता है अगर खाना निगलने में swallow करने में कोई problem होने लग रही है dysphagia उसे कहा जाता है ये एक symptom है खाना निगलने में pain हो रहा है odinophagia जिसे कहते हैं वो भी इसका एक symptom है excessive salivation जादा saliva बनने लग रहा है mouth के अंदर nausea, ulty जैसा मन हो रहा है जी मचला रहा है chest pain हो सकता है dyspepsia, indigestion की problem हो सकती है तो ये सारे इसके sign and symptoms थे अब हम कौन सी drugs जो है वो इसमें provide करी जाती है जो उन्हें देखते हैं तो इसमें या तो inhibitors दे देंगे हम या neutralizers दे देंगे जो gastric acid की secretion को inhibit करें या neutralize करें तो proton pump inhibitors जिसमें omiprazole, pentaprazole आती है वो commonly use किये जाते है H2 blockers, H2 anti-histamines अभी हमने पढ़े थे जिसमें cementidine, ranitidine, famotidine वगेरा आते हैं तो उनको prescribe किया जाता है ये क्या करते हैं, inhibit करते हैं gastric acid secretion को antacids को prescribe किया जाता है magnesium hydroxide, aluminium hydroxide वगेरा जो कि neutralize करते हैं gastric acid secretion को barrier agents दिये जाते हैं जिसमें sodium alginate वगेरा आगे जो barrier का काम करते हैं वो उसे आने नहीं देते हैं उस acid को या उस bile को food pipe तक नहीं आने देते barrier agents कुछ prescribe किये जाते हैं कुछ prokinetic drugs हैं prokinetic drugs basically होती क्या है gastric emptying को promote करती है यह सारी drugs और les ketone बढ़ा देती है les होता क्या है इसे समझते है lower isofagal sphincter जो यहाँ पर मिलता है food pipe और stomach के एकदम जहाँ पर जुड़े हुए होते हैं end पर stomach के end पर food pipe के end पर मिलता है इस sphincter का का काम क्या होता है कि अगर food चला गया है तो यह बंद हो जाता है इसे वापस उपर नहीं आने देता acid वगेरे को उपर नहीं आने देता तो यह इसका काम होता है basically तो अगर यह sphincter धीला हो गया यह किसी वज़े से यह इसकी tone अच्छे डंग से यह काम नहीं कर पा रहा है तो उस case में भी GERD हो सकता है gastroesophagal reflex disease हो सकता है तो यह जो drugs होती है जैसे कि Caesar Pride यह L.E.S. tone को बढ़ा देती है इसे sphincter को मजबूत करती है और gastric emptying को promote करती है तो यह कुछ drugs हैं जो इसमें use की जाती है तो हमने सारी-सारी drugs cover कर ली उनका mechanism of action cover कर लिया तो आज के लिए बस इतना ही था थैंक्यू अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कीजे चैनल को subscribe कीजे आप से मिलते हैं next वीडियो में